आज 67 में सुभा समय पर हमने नोटिस दिया था और यह जो नोटिस दिया गया है हिमाचल परदेश में बे नामी सौदों को लेकर सदन चर्चा करें और इस पर जो है सरकार चर्चा करने के लिए त्यार दी हमने कहा कि हमारे पास एविडेंस हैं और जब सरकार बनी नहीं थी भारति जंता पर्टी एपोजिशन में थी उसमें भारती जंता पर्टी हए साक्ति अऽक रहे करती कि वे नामी सौदों की हम जांज कर आएंगे आज हिमाचल परदेश में लगातार माः चार पत्रों की सब्रकियां मन रहा है कि हिमाचल के मंत्री जो है बहुत जो है जमीने खरीद रहे हैं और बेथा जमीने खरीद रहे हैं आप जानते हैं कि हमाचल प्रदेश में जो SEALING ACT है, LAND SEALING ACT है उसमें 315 कनाल जमीन एक यह ज़की जड़ा से ज़ाद है रख सकता है जब कि मंत्रियों जो मामले सामने propor 2 ऊचेड हैं दर्मशाला मੈं चेलियां जगह है जो कि HPC स्टेडियम जो है उसके साथ लगती है पहां पर 19 भी का जमीन जो है दो हजार तेरा में रिष्टी होती है और ये जो रिष्टी होती है ये 75 लाख रुपे की रिष्टी की जाती है जब कि बहां कांगटा जिला के काटगर जगा जो है इसके पास गंगयत के पास जो है काटगर जगा रहने बहुताल है और जो व्यक्ति है उसके पांच से 7 कनाल जमीन जो है खेती वारी वाली जमीन है और आदमी कहा खेतीवारी करता है आप यह देखिए कि इतनी बड़ी nestany जो हुआ है इसके पीछे है कौन स्टेडियम के पास जमीन किस ने खरीदी है सरकार इसकी जांच करने के लिए त्यार नहीं है इसके अलावा आप यह देखिए कि सिरमौर और चहल में सेंकड़ों बीगा जमीन जो है इस दोरान खरीदी गई है वो कौन लोग है सरकार में कौन लोग है जो ऐसी जमीने खरीद रहे हैं इसके अलावा मंत्री इन सब मसलों को लेकर दिली क्यों तलब हुए और जब तलब हुए तो उसके बाद एक्शन क्या हुई और सरकार बेनाबी सब्सक्राइब को मावलों को लेकर चर्चा क्यों नहीं कर रही है क्यों किन लोगों को बचाने की कोशी की जा रही है और सरकार की क्या मुद्बूरी है क्या बेवसी है इसके इसको लेकर हम चर्चा करना चाहरे थे और दूसरा आप यह देखिए क पालमपुर में तेई सो कनार जमीन जो है वो उसका सौधा हुआ और तेई सो कनार जो टी गाडन था उसके बाद रिस्ट्री होई और रिस्ट्री के बाद जो है ये जमीन का जो इंतकाल है वो जो है वो खारिज किया गया इंतकाल जो है उसको रद किया गया इसके अलावा कनाल हुई है आप जानते हैं कि वहाँ 40-50 ला करपया पर कनाल रेट है इसलिए बहुत सारी गड़बड़ियां हैं इसके अलावा हमने सिर्फ मातर इतना कहा है कि अगर सरकार पाक साफ है तो सरकार में सभी मंत्री जितने मंत्री हैं उनके क्रीबी रिष्टेदार जो है उनकी पिछले तीन साल की जो जमीनों की खरीद प्रोकत हुई है संपतियों की खरीद प्रोकत हुई है उसका जो है भ्यूरा सदर में रखा जाए और क्या कारण है कि इस मामले को दवाने की कोशिश हो रही है इससे पहले वी सम करवाई जाए और जिन लोगों ने जमीने ख्रीदी हैं उनका सोर्स अंदन क्या है यह सारी चीज़ें जो है वो चर्चा का विश्य है और यही कारण है कि आज हिमाचल परदेश के लोगों का सरकार पर से विश्वास उठ रहे हैं सरकार मामले को दवाने की कोशिश कर रही है और अपने लोगों को बचाने की कोशिश कर रही है और सरकार इसलिए चर्चानी कर रही है हम डिमांड कर रहे है कि इसकी जो जाच है तीन सालों की संपती किस मंत्री ने अपने नाम अपने परिवार के नाम अपने रिश्यदार्द के नाम खरी दिया है उसकी सदन में जो ह को असलियत का पता लगे कि यह हमने कहा है और सरकार इस पर चर्चा करने के लिए त्यार नहीं है इसलिए हमने बाकॉट किया है और अपना ग्रोजवाय धर्ज कर रहे हैं